Always welcome Sathiyo, Digital Class Hamesha aapke sath. साथियों, अपनी Fluid Mechanics and machines की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है वो सारे नोट्स आप Pdf फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि अपनी strength of material series complete हो चुकी है, सारे नोट्स आपको Pdf फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। नोट्सों का इस्तेमाल आप बेसिक से लेकर गेट लेवल एग्जामिनेशन तक कर सकते हैं। यहाँ पर हम साथियों पिछली एक दो वीडियो से कुछ बेसिक टर्म्स पढ़ रहे हैं Fluid Mechanics में आगे इस्तेमाल होने वाली। जैसा कि हमने पढ़ा था line integral, surface integral, volume integral. साथियों अब सरफेस इंटीग्रल में किस प्रकार फ्लक्स में भी सरफेस इंटीग्रल काम में लिया जाता है, ये सब हम जानने वाले हैं। यदि इस प्रकार Magnetic फील्ड हो साथियों, कांस्टेंट Magnetic फील्ड हो, उसमें कोई बॉडी इस प्रकार रखी हो 90 डिग्री पर, तो उसमें Magnetic फील्ड डायरेक्ट एक्सप्रेस किया जा सकता है। उसमें आप देख सकते हैं बी डॉट या Magnetic फील्ड है साथियों, बी डॉट बी वेक्टर से प्रदर्शित कर रखा है और ये यहाँ पर सरफेस बन जाता है, एरिया बन जाता है। लेकिन यदि आपका ये जो एरिया हो इस प्रकार वेरिएबल दे रहा हो, इसमें वेरिएशन हो, कुछ प्रकार से मुड़ा हुआ हो, कर्व में हो, तो फ्लक्स क्या होता है साथियों, इस प्रकार यदि Magnetic फील्ड है इस एरिया से इस प्रकार स्ट्रेट लाइन हो सकती है, ये लाइन इस प्रकार वर्टिकल हो सकती है साथियों, जो एरिया है इस प्रकार अपना एरिया किसी भी एंगल पर हो सकता है, उससे गुजरने वाली परपेंडिकुलर लाइनों की काउंटिंग होती है एक तरह से साथियों। जैसा कि आप देखेंगे यहाँ पर कोई Magnetic फील्ड है साथियों, ये वेरिएबल Magnetic फील्ड है, इस प्रकार कुछ चेंज हो रहा है, ये कांस्टेंट हो सकता है, एरिया भी स्ट्रेट हो सकता है, कर्व में हो सकता है, किसी प्रकार हो सकता है। यहाँ इस प्रकार साथियों ये Magnetic फील्ड है, इसमें इस प्रकार से अपना ये एरिया है साथियों। अब इस एरिया पर हम किसी एक छोटे सेक्शन पर स्टडी करना चाहते हैं कितना Magnetic flux है साथियों उस पर। जैसा कि हम जानते हैं इसकी डायरेक्शन बतानी हो डी एस, ये छोटा सा एरिया ले लिया साथियों, तो जो स्ट्रेट परपेंडिकुलर डायरेक्शन होती है फ्लक्स की डायरेक्शन में साथियों वो पॉजिटिव एन कैप से प्रदर्शित की जा सकती है। इस एरिया को डी एस एन कैप से हम प्रदर्शित कर सकते हैं। और यदि डायरेक्शन अपोजिट हो साथियों तो उसको नेगेटिव एन कैप से D S negative N cap से मल्टीप्लाई कर देंगे। इस प्रकार से इसकी डायरेक्शन या इनका नॉर्मल जो यूनिट वेक्टर होता है वो एक्सप्रेस किया जा सकता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं इधर की तरफ पॉजिटिव डायरेक्शन है साथियों और इधर की तरफ नेगेटिव डायरेक्शन है, क्योंकि Magnetic फील्ड इधर आ रहा है साथियों, जिसे बी वेक्टर से प्रदर्शित किया जा रहा है। तो अब साथियों हम लिख सकते हैं इस छोटे सेक्शन के लिए अपना कितना चुंबकीय फील्ड होगा। इस प्रकार आप देख सकते हैं, इसे चुंबकीय फील्ड को आप डेंसिटी से भी एक्सप्रेस कर सकते हैं, ये भी आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसा कि लिखा हुआ है Magnetic डेंसिटी बी वेक्टर, इससे भी आप इसे प्रदर्शित कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर साथियों डी फाई इस छोटे से सेक्शन से गुजरने वाली Magnetic फील्ड लाइन कितनी होंगी, D phi B divided by D S vector साथियों is equal to B vector. इस प्रकार इसे आप प्रदर्शित कर सकते हैं, या फिर जो Magnetic flux है इसको आप इस प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं। इसको इधर ले आएंगे, जो छोटे से एरिया का Magnetic flux है साथियों, जिसे फाई से हम प्रदर्शित कर रहे हैं यहाँ पर, या आप कहें फाई बी से प्रदर्शित किया जा रहा है, तो D phi B is equal to B vector dot D S vector के बराबर होता है। इस डॉट को हटाएंगे तो कॉस थीटा आ जाता है साथियों। तो यहाँ पर आप देखेंगे और ये थीटा है, कॉस पॉजिटिव होगा यदि जीरो से नाइन्टी डिग्री है, और नाइन्टी से अधिक होता है तो कॉस का मान नेगेटिव होता है साथियों। तो साथियों इस फुल सरफेस पे अपन को फ्लक्स निकालने के लिए इसका इंटीग्रेशन करना होगा। ये छोटे से इस एरिया का सरफेस का मैग्नीट्यूड है साथियों, तो इस फुल के लिए इसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो जो फुल एरिया है या सरफेस है इसका अपन को मैग्नीट्यूड या फ्लक्स प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार हम इसका इंटीग्रेशन कर देते हैं। तो इसका डी फाई का इंटीग्रेशन डायरेक्ट आप फाई बी से एक्सप्रेस कर सकते हैं, is equal to integration surface integral of B vector dot D S vector. यहाँ पर आप कह सकते हैं ये दोनों एक तरह से यूनिट मैग्नीट्यूड होता है जो कि उस छोटे सेक्शन का होता है। इससे इस ये कांस्टेंट रहता है अपना Magnetic फील्ड है साथियों, इसका डी एस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको टोटल फ्लक्स प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं magnetic flux of area A B C, जो एरिया है अपना ए बी सी डी, उसको आप फाई बी इस प्रकार एक्सप्रेस कर सकते हैं। ये Magnetic flux है अपने एरिया का, और Magnetic फील्ड जिसे बी वेक्टर से प्रदर्शित किया जा रहा है, इसकी ऐसा यूनिट टेस्ला होती है साथियों। या कहीं कहीं आपको Magnetic फील्ड डेंसिटी इससे भी इसे प्रदर्शित किया जा सकता है साथियों, बी वेक्टर इस प्रकार आपको मिलता है। तो ये एक प्रेशर की तरह होता है साथियों, जैसा कि प्रेशर होता है यहाँ पर, ये फोर्स होता है डिवाइडेड बाई एरिया, इस प्रकार ये Magnetic फील्ड भी इसी प्रकार एक्सप्रेस होता है साथियों। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Magnetic फील्ड है जो कांस्टेंट होता है एक तरह से, और ये सरफेस एलिमेंट होता है अपना। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बड़ा होकर एरिया बन जाएगा साथियों, आप इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो इस प्रकार Magnetic flux, आप जैसा आप इसकी डेफिनेशन देखना चाहें, परिभाषा किस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं इसको, Magnetic flux phi ऐसा यूनिट वेबर होती है इसकी। यहाँ पर आप देखेंगे magnetic flux over an area is a magnetic field represents, क्या रिप्रेजेंट करता है, the total number of magnetic field lines crossing this area normally. जैसा कि साथियों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एरिया है, इसमें से कितनी नॉर्मली लाइन जा रही है साथियों, ये इस प्रकार एरिया बन जाता है। तो इसमें से भी गुजरने वाली लाइन साथियों, ये लाइन तो इस प्रकार जा रही है, लेकिन इसके भी नॉर्मल लाइनों की जो कैलकुलेशन होती है साथियों वो Magnetic flux से होती है। आप कहीं पर भी इस प्रकार इनमें एंगल बना सकते हैं, इस प्रकार थीटा एंगल होगा तो इसको आप एक्सप्रेस कर सकते हैं साथियों। यदि स्ट्रेट लाइन बी वेक्टर है साथियों तो यहाँ एंगल बन रहा है तो ये बी कॉस थीटा हो जाएगा। इस प्रकार ये बी क्या बी कॉस थीटा आता है और ये सरफेस होता है जिस पर आप स्टडी कर रहे हैं, कोई छोटा हो या फुल हो। एक बार फिर से देख लीजिए, magnetic flux over an area in a magnetic field represents the total number of magnetic field lines crossing this area normally.
इसी के साथ ही एक छोटा सा रूल और जान लीजिए साथ साथ, गॉस लॉ फॉर मैग्नेटिज्म। यहाँ पर आप देखेंगे साथियों आउट आउटसाइड फ्लक्स पॉजिटिव लिया जा रहा है, इनसाइड फ्लक्स को नेगेटिव लिया जा रहा है। जैसा कि आपको बताया था एरिया में फ्लक्स इधर गुजर रहा हो तो इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव लिया जाता है, तो ये दोनों फ्लक्सों को ऐड कर दिया जाए तो टोटल फ्लक्स कितना होता है अपना, जीरो होता है। ये गॉस लॉ फॉर मैग्नेटिज्म होता है जो गॉस ने लॉ दिया था। So total flux will be zero. इस प्रकार से जैसा आपको बताया था फ्लक्स का रिलेशन कुछ प्रेशर के हिसाब से आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। इसे समझने के लिए ये थ्योरी इस्तेमाल कर सकते हैं किस प्रकार ये Magnetic फील्ड और फ्लक्स रिलेटेड होते हैं एक दूसरे से। यहाँ पर आप इसे Magnetic फील्ड, यहाँ पर flux into area, magnetic field के साथ एरिया मल्टीप्लाई होता है साथियों, ये फ्लक्स होता है, तो इस प्रकार से कुछ ये रिलेटेड है। याद करने के लिए, इसे सिंपल रखने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं यदि आप चाहें तो। उम्मीद करते हैं साथियों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूज़न है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स है खुला हुआ आपके लिए, आप चाहें तो कमेंट कर कर भी कुछ पूछ सकते हैं साथियों। कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।